जब पकड़ो ना आप, ये टायर पे, टायर पे, टायर पे।
ये यहाँ से दिख रहा है, ऊपर से देखो, अरे ऊपर से भैया देखो, ये दिख रहा है, ये दिख रहा है।
बारिश के मौसम के बाद बिलों और झाड़ियों में रहने वाले जहरीले सांप अब अपना आशियाना वाहनों के अंदर बनाने लगे हैं, जो आम लोगों के लिए काफी घातक साबित हो सकते हैं। ऐसा एक मामला होशंगाबाद के सदर बाजार में देखने को मिला, जहां एक एक्टिवा में एक सांप कई घंटे तक छिपा रहा। वाहन में यूं सांप देखने के बाद इलाके में हड़कंप की स्थिति बन गई और तत्काल वन विभाग की रेस्क्यू टीम को बुलाया गया। इसके बाद रेस्क्यू टीम ने सघन जांच की, लेकिन वो सांप उन्हें स्कूटी में नजर नहीं आया। मजबूरन पूरी स्कूटी खोलनी पड़ी, तब कहीं जाकर उसके भीतर छिपा हुआ सांप पकड़ में आ सका।
राजेश मौर्य है।
राजेश, क्या हुआ था?
सर, मेरी गाड़ी MP online shop के सामने खड़ी हुई थी। अचानक उन लोगों ने देखा कि इसके अंदर एक सांप घुस गया है, तो मुझे विश्वास नहीं हुआ। उन्होंने कहा लेकिन भाई सही है, सांप है, बच्चों वाला घर है, घर ले जाओ, कोई खतरा हो सकता है। तो उन्होंने कहा वॉश करा लो। मैं उसको सर्विस कराने ले गया, मैंने उसको वॉश कराई पूरी अच्छी तरीके से, लेकिन वो नहीं निकला। वापसी आने पे वो सांप गाड़ी में से लटक रहा था। मैंने उसको निकालने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं निकला। काफ़ी परेशान हुआ मैं बहुत देर तक, पास के लोगों ने मदद की लेकिन नहीं निकला। फिर रेस्क्यू टीम को कॉल किया, रेस्क्यू टीम आई, उन्होंने 1-1.5 घंटे परेशान हुए, मैकेनिक द्वारा पूरी गाड़ी खुलवाई गई। काफ़ी मशक्क़त के बाद उन्होंने सांप को निकाला। मेरा आपसे अनुरोध है कि गाड़ी कहीं भी खड़ी करें तो सुरक्षित स्थान पर करें और देख रेख कर ही गाड़ी को लेकर जाएं, क्योंकि आजकल बहुत घटनाएं हो रही हैं, गाड़ियों में सांप, बिच्छू, कीड़े कांटे घुस जाते हैं, जिससे आपको कोई भी नुकसान हो सकता है।
जी हाँ, रेस्क्यू कॉल आया था सौरभ नर्सिंग होम के पास से कि एक स्कूटी में सांप घुस गया है। हम मौके पर पहुंचे, शासकीय वाहन एम्बुलेंस है। मौके पर जाकर देखा गया तो सांप अंदर स्कूटी के अंदर घुसा हुआ था। मैकेनिक को बुलाया गया और स्कूटी खोला गया। खोलने पर पकड़ा गया है। रेड स्नैक प्रजाति का पाया गया।
अमूमन इस तरह की शिकायतें मिल रही हैं, गाड़ियों में, वाहनों के अंदर सांप होते हैं, इनकी संख्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है। अलर्ट रहने के लिए लोगों को क्या करना चाहिए?
ये बारिश का मौसम चल रहा है, उनके बिलों में पानी जा रहा था। अब बारिश का मौसम ख़त्म हो गया है, कृपा कर नाली के पास वाहन ना खड़ा करें।
अगर आप भी अपने वाहन पार्क या उसके आसपास खुली जगह में खड़ा करते हैं तो एक बार गाड़ी की जांच अवश्य कर लें। हो सकता है कि उस पर कोई जहरीला सांप छुप कर बैठा हो, वो आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। वन विभाग की माने तो पिछले कई दिनों से वाहनों के अंदर सांप का रेस्क्यू की संख्या में तेजी आई है। पंजाब केसरी टीवी के लिए गजेंद्र राजपूत की रिपोर्ट।
जब पकड़ो ना आप, ये टायर पे, टायर पे, टायर पे।
ये यहाँ से दिख रहा है, ऊपर से देखो, अरे ऊपर से भैया देखो, ये दिख रहा है, ये दिख रहा है।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई video की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये video Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।